क्लास ट्वेल्थ का केमिस्ट्री का NCERT solution aldehyde ketones and carboxylics की बैक एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 17 हम लोग टेकअप करने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट और हॉट क्वेश्चन है ये, इसके अंदर से काफी पार्ट्स बोर्ड्स के अंदर जो है वो डायरेक्टली पूछे जाते हैं। काफी सिंप्लीफाइड जो है वो ये क्वेश्चन करके आपको मैं जो है समझाने वाला हूं। नंबर पार्ट वन जो है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। अब याद रखो बेंजीन के ऊपर कोई सा भी ग्रुप हो और कितनी बड़ा मर्जी लंबा ग्रुप हो, मतलब C S three, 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 कितने मर्जी लगे हो और जितनी मर्जी जगह पे लगे हो, एक ही काम करना है आपको। ये पूरा का पूरा ग्रुप जो है वो यहां से रिमूव होगा इस पर्टिकुलर K M N O four की प्रेजेंस में, और हम लोगों के पास किस पर्टिकुलर चीज का फॉर्मेशन होने वाला है, इसके साथ जो है वो C double bond O O H जो है वो बनने वाला है। कहीं पे भी याद रखो इस पर्टिकुलर तरह का कॉम्बिनेशन आपको दिख रहा है तो वो सी ओ ओ एच ही, बेंजोइक एसिड ही हम लोगों के पास जो है वो फॉर्म होने वाला है। दूसरा एक सिंप्लीफाइड तरीके से जो है वो मैं आपको समझाता हूं। ये पर्टिकुलर केमिकल रिएक्शन हम लोग जो है वो लिख के बताते हैं आपको। This is C six H five. जो इस, इस तरह की केमिकल रिएक्शन है ना जिसमें हम लोगों के पास ये N H two C O N H N H two जो है वो यूज कर रहे हैं, उसका आप ध्यान दो जरा। ये इसका जो डबल बॉन्ड ओ है इसका मुंह इधर सामने को करके रखो, ठीक है। और हम लोगों के पास इसको ड्रॉ करना बता रहा हूं मैं, इसको कैसे ड्रॉ करना है, इसको यहां से ड्रॉ करो एच टू और साथ ही हम लोगों के पास एन, फिर हम लोगों के पास क्या एन एच, फिर सी डबल बॉन्ड ओ और फिर हम लोगों के पास क्या एन एच टू। अब यहां पे आपको पता क्या चीज ध्यान देनी है, यहां पे आपको ये चीज ध्यान देनी है कि ये वाला एन एच टू इस साइड मुंह करके नहीं लिखना आपको, क्योंकि ये एन एच टू जो है वो एनसीईआरटी का भी क्वेश्चन नंबर लास्ट एक पार्ट है, एटीन्थ क्वेश्चन का शायद सी पार्ट है, ये इसके साथ जो है वो रेजोनेंस कर रहा है, ठीक है, इसके लोन पेयर के साथ, जबकि ये जो है वो पार्टिसिपेशन नहीं करता इस तरह की जो है वो कार्बेजाइड रिएक्शंस के अंदर जो है वो सेमी कार्बेजोन्स जहां पे बन रहे हैं वो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, ठीक है। तो ये एन एच टू नहीं लगाना, जहां पे भी दो एन एच एन एच अटैच है उसको जो है वो इसके सामने करके लिखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। उसके बाद क्या करो, कुछ नहीं करना, ये यहां से जो है ना आपको पानी निकालना है रिएक्शन का। रिएक्शन का जैसे ही पानी निकल गया, अब मैं ना इसको थोड़ा सा ना पानी जो निकालना बता रहा हूं ना मैं आपको, ये मैंने हटाया यहां से और इसको मैं इधर साइड पे लगा रहा हूं, ठीक है। और हम लोगों के पास ये जो बचा इसको मैं इसके साथ ऐसे अटैच कर रहा हूं और कुछ नहीं करा, देखो हमने सिंपल था और ये एन एच टू यहाँ पे नहीं था, मतलब पानी अलग निकल गया, ये जो है वो फॉर्म हो गया। एक सिंपल तरीके से मैंने जो है वो आपको समझा दिया, मुझे लगता है शायद ये कॉम्बिनेशन आपको क्लियर है। अब ये टोलेंस रिएजेंट है, ठीक है, इसको आप अगर ध्यान से देखो ना तो this is Tollens reagent. Tollens reagent के अंदर पता क्या बनता है, टोलेंस रिएजेंट एक तो कीटोन वाले ग्रुप पे बिल्कुल भी अटैक नहीं करता, ये हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप है इसी पे अटैक करेगा, ये हमारे पास कुछ नहीं करेगा इस कॉम्बिनेशन के ऊपर, तो वो ऐसे का ऐसे ही पड़ा रहने दो, मतलब ये सी डबल बॉन्ड ओ को एज it is रहने दो। इसके सामने वाला ग्रुप था वो हमारे पास क्या होगा, C double bond O O negative जो है वो हम लोगों के पास यहां पे फॉर्म करेगा।
और ये जो है एक टोलेंस रिएजेंट होगा जो कि सिर्फ और सिर्फ हम लोगों के पास एक Aldehydes पे ही जो है वो रिएक्शन को शो करता है, Ketones पे रिएक्शन जो है वो बिल्कुल नहीं शो होती। ये पूरी केमिकल रिएक्शंस मैं आपको लिख के दिखा रहा हूं। साथ में इसके जो है वो एजी लिख देना, साथ में इसके जो है वो NH3 लिख देना, साथ में इसके जो है वो वाटर जो है वो आप लिख सकते हो, ठीक है। इसकी कोई इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, ये नहीं भी लिख रहे तो भी जो है वो चल जाता है बोर्ड्स के अंदर, लेकिन हाँ ये मेन जो है वो प्रोडक्ट कॉम्बिनेशन आपको जो है वो फॉर्म करना है। अब यहां पे जो है वो आपको क्या ध्यान देना है, ये एक ऐसी केमिकल रिएक्शन है जो एक मल्टीपल नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन जो है वो हमारे पास करने वाली है। एक तो ये देखो, ये वाले ग्रुप के अंदर कोई भी अल्फा कार्बन नहीं है और यहां पे जो है वो एल्डोल का कंडेंसेशन होने वाला है। इसको जो है वो मैं आपको बताता हूं ये कैसे जो है वो आपको फॉर्म करनी है। एक बार मैं ये बाकी जो है वो आप सारे नोट कर लो, इनको जो है वो मैं यहां से रिमूव कर देता हूं, जगह की कमी की वजह से जो है वो हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। देखो जरा बेटा, सी सिक्स एच फाइव है और ये बना लेते हैं पहले हम लोग कॉम्बिनेशन जो है, तो ये बन गया सी डबल बॉन्ड ओ और ये बन गया एच। ये तो बन गया पहले वाला प्रोडक्ट, और साथ में जो दूसरे वाला प्रोडक्ट है बेटा जी वो हम लोग जो है वो कैसे फॉर्म कर रहे हैं, this is like हम लोगों के पास C double bond O H और इसका जो ये कार्बन है ना इसको आप ऐसे करके लिखो एच टू और यहां पे जो है वो आप सी एच थ्री करके जो है वो आप लिख दो, ठीक है। अब यहां से मेन कहानी जो है ना वो शुरू होती है। ये aldol condensation, cross aldol condensation जो है उसकी कैटेगरी है, और ये हम लोगों के पास एक क्रॉस एल्डोल कंडेंसेशन है क्योंकि दोनों सी डबल बॉन्ड ओ और यहां पे भी सी डबल बॉन्ड ओ जो है वो ग्रुप्स हमारे पास डिफरेंट है। कैसे जो है वो आपको लिखना है मैं आपको जो है वो सिखा रहा हूं। सबसे पहले आपको एक चीज नोटिस करनी है, इसको मैं ना थोड़ा अलग तरीके से जो है वो आपको लिख के बता रहा हूं। जो जो चीजें मैंने हटाई हैं बहुत स्पेसिफिकली आपको जो है वो नोट करनी है और कैसे लिखना है वो मैं बता रहा हूं। सी डबल बॉन्ड हो, इसका मुंह इसके सामने कर दो ऐसे, और यहां पे जो है वो आप H2 लिखो और ये आप ऐसे जो है वो शो कर सकते हो। इसका फाइनल प्रोडक्ट कैसे बनेगा, ये वाटर को इसके अंदर से जो है वो रिमूव कर दो। जब आप इसको वाटर को जो है वो इसके अंदर से रिमूव करोगे तो ये मैंने वाटर जो है वो पहले भी निकाला था, अभी भी जो है वो अलग से लगा दिया, और इस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन को जो है वो इसके साथ जो है वो अटैच कर दो। कुछ नहीं, सिर्फ पानी निकाला है बीच के अंदर से, और ये पर्टिकुलर प्रोडक्ट हम लोगों ने जो है वो बना दिया। इन दोनों का क्रॉस जो है वो हम लोगों ने जो है वो यहाँ पे फॉर्म कर दिया। दूसरा यहाँ पे क्या फॉर्म होने वाला है, दूसरा प्रोडक्ट तभी फॉर्म होता जब यहाँ पे जो है वो कॉन्सेंट्रेटेड वाला ग्रुप जो है वो हम लोग लेके चलते। अब यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड वाला ग्रुप नहीं है तो सिर्फ यही इकलौता ऐसा प्रोडक्ट होगा जो हम लोगों के पास जो है वो फॉर्म होगा। क्लेजन स्मिथ रिएक्शन जो है वो इसको हम लोग बोल देते हैं। अब जो है वो नाइन्थ पार्ट थोड़ा सा एक्चुअली उल्टे लगे हुए हैं, उस पर जो है वो हम लोग मूव कर रहे हैं।
याद रखो बेटा जी, ये जो कॉम्बिनेशन है ना, ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इसका क्या काम रहता है, जो अल्कोहल होता है ना ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का, उसको जो है वो कार्बोनिल ग्रुप के अंदर जो है वो चेंज कर देता है। तो कर दो इसको कार्बोनिल ग्रुप में चेंज, तो ये हमारे पास क्या फॉर्म करने वाला है, ये तो है ही है, और यहाँ पे जब कार्बोनिल ग्रुप में इसको चेंज करोगे तो ये हमारे पास कार्बोनिल ग्रुप यहाँ पे अटैच हो जाएगा। तो ये बन गया इसके अंदर हम लोगों के पास जो है वो नाइन्थ पार्ट का आंसर होने वाला है। मैं अज्यूम कर रहा हूं बेटा जी ये सारे यहां तक जो है वो आपको क्लियर है। अब ये बोल रहा है कि कहां से शुरू करें, मतलब ये क्या हो कि ओजोनोलिसिस करके ये बन जाए, ठीक है। इस ओजोनोलिसिस को करने के लिए जो है वो मैं फिर से जो है वो इसको एक बार रब कर देते हैं और यहाँ पे जगह हमने भरपूर जो है वो बना ली है। ओजोनोलिसिस करके ये दो प्रोडक्ट्स हमारे पास फॉर्म हो रहे हैं। अब देखो इसका मैं आपको फंडा सिखा देता हूं कैसे करना है। सबसे पहले जो प्रोडक्ट्स फॉर्म हो रहे हैं उसको एक दूसरे के सामने करके जो है वो बना दो। ये एक प्रोडक्ट ये था और दूसरा प्रोडक्ट हम लोगों के पास क्या था, दूसरा प्रोडक्ट जो है वो भी मैं बना रहा हूं और ये बन गया हमारे पास दूसरा प्रोडक्ट, ठीक है, ये दूसरा प्रोडक्ट बन गया। अब ओजोनोलिसिस जब भी होता है ना तो जहां पे भी डबल बॉन्ड होता है ना उन कार्बन्स को ओ ओ जो है वो प्रोवाइड करता है जो ओजोनोलिसिस है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताता हूं, इसका अगर मैं कॉम्बिनेशन आपको करके बताऊं तो ये अगर इस तरह का ग्रुप होता, किस तरह का, इस तरह का, तो जब ओजोनोलिसिस होता तो यहां पे ओजोनॉइड बनता। ओजोनॉइड जो है वो कैसे फॉर्म होता, ये कार्बन था, इसके ऊपर एक ऑक्सीजन ऐसे, फिर यहां पे जो है वो फिर मैं एक साइक्लोहेक्सेन बना रहा हूं और यहां पे ऑक्सीजन और ये ऐसे, और फिर जब जिंक और वाटर डालते तो ये इस तरह से जो है वो ब्रेक होके क्या बन जाते, ये जो है वो बन जाते, ठीक है। तो इसका मतलब ये तभी बने होंगे जब यहां से हमने जो है वो स्टार्ट किया, इसके अंदर जो है वो O3 डाला और O3 के बाद इसके अंदर जो है वो जिंक डाल के जब इसको हमने ब्रेक किया तो मेरे पास ये प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन जो है वो होगा। मैं अज्यूम कर रहा हूं इलेवेंथ पार्ट जो है वो आपको क्लियर है। पार्ट नंबर टू पे जो है वो इसके मूव कर रहे हैं। SOCl2 एक काफी बढ़िया क्लोरिनेटिंग एजेंट जो है वो हम लोगों के पास होता है और कहीं पे भी याद रखो OH ग्रुप अगर प्रेजेंट होता है उसको वो क्लोरीन से रिप्लेस जो है वो कर देता है। तो इसी पर्टिकुलर रिएक्शन में भी जो है वो यही हम लोग करके दिखाने वाले हैं। तो ये हम लोगों के पास एक बेंजीन हमने बना दिया और C double bond O और यहाँ पे OH की जगह Cl आ जाएगा और इस पर्टिकुलर जगह पे भी OH की जगह जो है वो Cl हमारे पास शो कर रहा है। तो ये कॉम्बिनेशन हम लोगों के पास बन जाएगा। अब यहां से ये कैसे बन सकता है, बट ऑब्वियसली देखो एक इस तरह का ग्रुप चाहिए जो इसके साथ अटैचमेंट कर ले। अब इसके साथ अटैचमेंट करने के लिए अगर अपने को जो है वो क्या करना पड़ेगा, मैं आपको बता रहा हूं। ये बेंजीन हम लोगों ने जो है वो ले लिया। अब एक मैं ना ये वाला ग्रुप जो है वो ले रहा हूं, ठीक है, और ये ग्रुप मैंने जो है वो ले लिया, क्योंकि देखो ये अटैच करना है, ये खाली था, इसके साथ ये जोड़ना है। अब इसका मतलब उसको जोड़ने के लिए वो चाहिए, ठीक है। अब ये कैसे चाहिए होगा, इसके लिए आप एनहाइड्रस जो है वो क्या यूज कर लो, A L C L three इस्तेमाल कर लो। यहाँ पे जो है वो ये कार्बोकैटायन टाइप्स का फॉर्म होगा और ये इस पे अटैक करेगा और हम लोगों के पास ये जो है वो बन जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली क्या होने वाला है, ये जब रिएक्शन होगी हम लोगों के पास काइंड ऑफ फ्रीडल रिएक्शंस जो हैं वो सी डबल बॉन्ड ओ का फॉर्मेशन कर रही हैं और हम लोगों के पास जो है वो ये पर्टिकुलर कंपाउंड का फॉर्मेशन हो रहा है। अब ये एक साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन वाली केमिकल रिएक्शन है और याद रखो ये इस पे नहीं एक्ट करती है, ये सिर्फ और सिर्फ Aldehydes पे और Ketones पे जो है वो हमारे पास रिएक्ट करती है। और यहाँ पे एक साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन जो है वो किस तरीके से होगा, C double bond O O H पे तो कोई भी चेंज नहीं होने वाला, उसको मैंने एज it is छोड़ दिया। और यहाँ पे जो है वो एक साइड पे सी एन ग्रुप जुड़ जाएगा और एक साइड पे ओ एच ग्रुप जुड़ जाएगा। अब ये कैसे हो रही है केमिकल रिएक्शन मैं आपको करके बता देता हूं। अभी देखो हमने एच सी एन डाला तो जो कि सी एन नेगेटिव था और एच पॉजिटिव था, ये सी एन यहां जुड़ा, ये बॉन्ड ब्रेक किया जिसने इसके साथ जो है वो अटैचमेंट कर लिया, ठीक है। तो ये सी एन और ओ एच जो है वो यहाँ पे अटैचमेंट्स हम लोगों के पास कर रहे हैं। मैं अज्यूम कर रहा हूं बेटा जी ये वाला पार्ट भी जो है वो आपको क्लियर है। नेक्स्ट पार्ट पे जो है वो हम लोग मूव कर रहे हैं। अब नेक्स्ट पार्ट के लिए बोर्ड को कर देते हैं क्लियर और हम लोग जो है वो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट के अंदर जो है वो क्या गिवन है। देखो नेक्स्ट पार्ट में किस चीज का कॉम्बिनेशन जो है वो हम लोगों के पास है, this is C H three और इसको ड्रॉ कर लो पहले, सी ओ लिखा है तो इसको हम ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। फिर आगे फिर एक सी एच टू है तो ये फिर से बना लिया और फिर आगे सी मेरे को एस्टर लग रहा है, C double bond O O और ये सी टू एच फाइव है और ये एक बहुत ही सेलेक्टिव रिड्यूसिंग एजेंट है। This is very selective reducing agent. और एक चीज याद रखो, ये एस्टर्स को बिल्कुल भी पंगा नहीं लेता एस्टर्स के साथ, इसके साथ छेड़खानी नहीं करता, ये सिर्फ और सिर्फ इसी को रिड्यूस करेगा। और ऑब्वियसली जब ये कीटोन हमारे पास यहाँ पे रिड्यूस होगा तो यहाँ पे एक ओ एच ग्रुप जो है वो आ जाएगा, बाकी सारा एज it is जो है वो हमारे पास रहने वाला है और ये पर्टिकुलर कंपाउंड हम लोगों के पास जो है वो फॉर्म हो जाएगा। मैं अज्यूम कर रहा हूं बेटा जी ये पर्टिकुलर भी फंडा जो है वो आपको क्लियर है। अब ये भी मेरे को आगे जो है वो रिएक्शन टेंथ जो है वो मैं बता रहा हूं, एक बार बोर्ड को जो है वो कर लेते हैं साफ। और यहाँ पे जो है वो हम लोग एल्कीन्स को जो है वो हम लोग Aldehydes में कैसे चेंज कर सकते हैं, ये थोड़ा सा कई बार टिपिकल हो जाता है क्वेश्चन को जो है वो अटेम्प्ट करना। तो एल्कीन से अगर आप अल्कोहल जो है वो बना पाओ, मतलब एल्कीन से अगर आप ये सोच लो कि अल्कोहल जो है वो कैसे बनना है और अल्कोहल से Aldehydes जो है वो फॉर्म आप कर सकते हो। सबसे पहले देखो यहाँ पे ये हम लोगों के पास जो है वो कैसे है और क्या जो है ये फॉर्म कर रहा है। मैं ना इसकी कार्बन जो है वो ऐसे ड्रॉ कर रहा हूं और सी डबल बॉन्ड ओ और यहां पे बन रहा है सी एच टू।
अब इस पर्टिकुलर रिएक्शन को आप थोड़ा सा ध्यान से देखो। अगर मैं इस पर्टिकुलर रिएक्शन में डालूं H B R, H B R अगर मैं इसके अंदर डालूं ना और मार्कोवनिकोव्स रूल के हिसाब से अगर एडिशन हो ना, तो ब्रोमीन आके जुड़ेगा उस जगह पे जहां उसके दोस्त कम है, यहां पे। लेकिन अपने को ब्रोमीन यहां नहीं चाहिए, क्योंकि अल्कोहल अगर यहां फॉर्म होगा तो यहां पे एल्डिहाइड बनेगा। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर रिएक्शन को किसकी प्रेजेंस में करवा रहा हूं, पर ऑक्साइड की प्रेजेंस में करवा रहा हूं, तो हम लोगों के पास देखो जो है वो क्या फॉर्म हो रहा है, ये फॉर्म हुआ सी एच टू और साथ में बना क्या, बी आर। अब इस पर्टिकुलर को जो है वो एक्वस के ओ एच डाल देते हैं इसके अंदर। जब हम इसके अंदर एक्वस के ओ एच डालेंगे तो हम लोगों के पास जो है वो क्या फॉर्म हो रहा है बेटा, ये सी एच टू और ये ओ एच जो है वो फॉर्म हो रहा है। अब अल्कोहल मेरे पास बन चुका है, अब मेरे को अल्कोहल से जो है वो एल्डिहाइड बनाना है, तो कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट जो है वो मैं इस्तेमाल कर सकता हूं। तो यहां पे अगर मैं रिड्यूसिंग एजेंट को पीसीसी डाल दो इसके अंदर, तो अल्कोहल से जो है वो हमारे पास Aldehydes का फॉर्मेशन हो जाएगा। नहीं तो जो है वो आप एन ए बी एच फोर का भी इस्तेमाल जो है वो कर सकते हो, ठीक है। सॉरी, ऑक्सीडेशन करना है अपने को यहाँ पे, तो कोई भी आ, जो ऐसा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, देख लो बेटा मैं थोड़ा सा यहाँ पे जो है वो गड़बड़ हो गया, तो क्योंकि अल्कोहल से जब भी एल्डिहाइड बनेगा तो अल्कोहल से एल्डिहाइड तभी बनेगा जब यहाँ पे ऑक्सीडेशन जो है वो होगा। अब अपने को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐसा चूज करना है जो बहुत स्ट्रांग ना हो, क्योंकि स्ट्रांग होगा तो ये कार्बोक्सिलिक में चेंज हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक में चेंज नहीं करना, तो इसलिए पीसीसी जो है वो मैं इस्तेमाल कर सकता हूं। पीसीसी एकदम मैंने सही चूज किया यहाँ पे, तो ये जो है एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो कि अल्कोहल्स को किसके अंदर चेंज कर देता है, Aldehydes के अंदर जो है वो चेंज कर देता है। मैं अज्यूम करके चल रहा हूं बेटा जी ये पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है वो आपको क्लियर है। वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना जो है वो बिल्कुल मत भूलें।